जय भोलेनाथ, जय शिव शक्ति। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज हम एक weekly reading बनाने जा रहे हैं फॉर द वर्गो साइन यानी कि कन्या राशि के लिए, और देखेंगे आने वाला ये जो हफ्ता है आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। बात करेंगे पहले आपकी लव लाइफ की, फिर बात करेंगे career की, and in the end we will pull some cards for guidance. जो लोग पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं, आई वेलकम यू. सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की reading on a very positive note. Okay Virgo people, मुझे ऐसा लग रहा है you are feeling very betrayed, क्योंकि आप जिस पर्सन के साथ डील कर रहे हैं हो सकते हैं they are like attention seeker या somebody is in a player energy, या ऐसा कुछ भी मुझे फील हो रहा है फॉर ऑल यू पीपल, ठीक है। या मे बी अपनी स्टेबिलिटी पे वो फोकस कर रहे हैं, अपनी लाइफ में कुछ अचीव करना चाहते हैं, ये भी चीज़ें हो सकती हैं। देखिए सबके लिए लाइक सेम सिनेरियो हो ये ज़रूरी नहीं है। Like you are still passionate और आप एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, और ये जो पर्सन है दे आर लाइक, uh, मुझे एक और भी चीज़ दिखाई दे रही है, हो सकता है कि they have gone through a betrayal, ठीक है, पास्ट में हो सकता है वो हर्ट थे तो अब वो उस चीज़ में से निकल रहे हैं, they are in a resting phase, या अपनी you know थोड़े से हो सकता है इगोइस्टिक हो, या यूँ कह लीजिए they are like focused on themselves. और आने वाले टाइम में मुझे यही दिखाई दे रहा है like somebody is moving away, या मे बी ये चीज़ें भी मुझे दिखाई दे रही हैं कि like third party, third party, heart broken energy. <clears throat> Third party से मेरा मतलब एक और भी चीज़ है, हो सकता है कोई अपनी लाइफ में कहीं और फोकस हो उनका, आ, काम से रिलेटेड, फैमिली से रिलेटेड, कुछ भी हो सकता है थर्ड पार्टी में, ठीक है। तो ये चीज़ें मुझे दिख रही हैं। और यस, आ, कोई तो है यहाँ पे, या तो स्टेबिलिटी पे अपने काम कर रहा है, या मे भी हो सकता है कहीं और किसी का ध्यान किसी और तरफ है। तो इस हफ्ते भी मुझे यही दिखाई दे रहा है। चलिए अब बात करते हैं आपके career की for all the Virgo people. Career wise मुझे ऐसा लगता है it's a good time for you, ठीक है। आप नई शुरुआत कर रहे हैं, ग्रोथ लाइक आगे बढ़ रहे हैं आप, ग्रोथ हो रही है आपकी, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है आप लोगों के लिए। And then we have six of wands, it's about कि कुछ अच्छा अचीव कर रहे हैं, ठीक है। और मोर ओवर आप लोगों की आंखों में है कि येस हाउ कैन लाइक ये पर्सन ऐसा कैसे अचीव कर सकता है, तो ये चीज़ें लाइक इन अ लाइम लाइट जिसे कहते हैं, तो कुछ अच्छी न्यू अपॉर्चुनिटीज़ इस हफ्ते मुझे आती हुई दिखाई दे रही हैं for all the Virgo people. So आप थोड़ा सा फोकस्ड रहिए, थोड़ा सा ध्यान रखिए, ठीक है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपकी पर्सनल लाइफ इफ़ेक्ट कर सकती है, तो don't let that affect your work, ठीक है। तो ये चीज़ें, let's pull some card for guidance की वर्गो पीपल के लिए क्या गाइडेंस है।
Yes, you have new possibilities, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जैसा कि मैंने आपको बोला पहले ही कि you have to be playful. कुछ चीज़ें हैं जो आपको पुल डाउन करती हैं, that is a devil card. आप बहुत ज़्यादा होपलेस हो जाते हैं और अपने आप को जोन में से लाइक बिल्कुल ही नीचे अपने आप को डाउन हो जाते हैं। या कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि वर्क प्लेस पे कोई कॉन्स्पिरेसी हो रही हो या आपके पर्सनल लाइफ में कुछ ऐसा हो रहा हो जिसको सोच के आप बहुत डाउन हो जाते हैं। तो इसलिए प्लीज़ आप उस चीज़ में से हट के कुछ और लाइक like, अगर it's not working for you right now, तो मेरे लाइक मेरी तरफ से आपके लिए यही एडवाइस है कि बी लिटिल प्लेफुल, अपने जोन में अपने आप में थोड़ा सा खुश रहना सीखिए एंड ब्रेक द चेन्स, ठीक है, जो चेन्स आपको बाउंड कर रही हैं, बिकॉज यहाँ पे भी वी हैव चेन और यहाँ पे भी वी हैव चेन। अब आपको सोचना है कि वो कौन सी चेन्स हैं, क्योंकि सबकी लाइफ में अलग-अलग, सब आप कितने लोग इस रीडिंग को सुन रहे होंगे, ठीक है, सबकी लाइफ में सिनेरियो अलग है। हो सकता है कोई लव लाइफ की वजह से, कोई पर्सनल लाइफ की वजह से, कोई मैरिड लाइफ की वजह से, एंड कोई हो सकता है कि वर्क लाइफ में कोई यू नो कन्फ्लिक्ट्स चल रहे हों। तो आपको देखना है कि क्या चीज़ें हैं जो आपको बॉदर कर रही हैं, आगे नहीं बढ़ने दे रही, या कभी-कभी हमारा खुद की ही सोच हमें आगे बढ़ने से रोकती है। So that's all we have for all you people. I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। मिलती हूँ next time. Till then take care, bye. अपना ख्याल रखिए।